नमस्कार। क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान NCERT Mysore के ई कंटेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आठवीं कक्षा के लिए निर्धारित पुस्तक वसंत भाग तीन में सम्मिलित बाज और साँप कहानी पर बातचीत करेंगे। बाज और साँप कहानी में निर्मल वर्मा ने दो प्राणियों के जीवन, उनके जीने और सोचने का ढंग का वर्णन किया है। पहला प्राणी बाज, जो साहस का प्रतीक है, वह अपनी जान के परवाह किए बिना आसमान में उड़ना चाहता है। वह स्वतंत्रता को अपनी जान से भी बढ़कर मानता है। दूसरा प्राणी साँप, जो कायरता का प्रतीक है, वह अपनी गुफा तक ही सीमित रहता है। बाज का साहस उस कायर प्राणी में भी साहस भर देता है। तो आइए सबसे पहले कहानीकार के बारे में जानते हैं। इस कहानी के लेखक हैं निर्मल वर्मा। इनका जन्म 3 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को हुआ। ये हिंदी के आधुनिक साहित्यकार हैं। हिंदी साहित्य में नई कहानी आंदोलन के प्रमुख ध्वजवाहक के रूप में निर्मल वर्मा का अग्रणी स्थान है। उनकी कहानियों में आधुनिकता का बोध है। रात का रिपोर्टर, एक चिथड़ा सुख, लालटेन की छत, वे दिन निर्मल वर्मा के चर्चित उपन्यास हैं। उनका अंतिम उपन्यास अंतिम अरण्य 1990 में प्रकाशित हुआ था। उनकी सौ से अधिक कहानियाँ कई कहानी संग्रहों में प्रकाशित हुई हैं। परिंदे निर्मल वर्मा का चर्चित कहानी संग्रह है। बाज और साँप कहानी जीवन की सार्थकता पर प्रकाश डालती है। केवल जीना नहीं, अर्थपूर्ण जीना महत्वपूर्ण होता है। जीवन में उत्साह और उमंग होना चाहिए और चाहिए कि कुछ हासिल करने की जिद। जीवन को अर्थपूर्ण बनाना मनुष्य के कर्म पर निर्भर रहता है। कायरता मनुष्य के नवनिर्माण की शक्ति को खत्म करती है, जबकि निडरता सपनों को साकार करती है। बाज और साँप साहसपूर्ण जीवन जीने की प्रेरणा देती है। तो आइए बाज और साँप इस कहानी को अभिनय द्वारा प्रस्तुत किया जा रहा है, उसे देखें।
समुद्र के किनारे ऊँचे पर्वत की अंधेरी गुफा में एक सांप रहता था। समुद्र की तूफानी लहरें धूप में चमकती, झिलमिलाती और दिन भर पर्वत की चट्टानों से टकराती रहती थी। पर्वत की अंधेरी घाटियों में एक नदी भी बहती थी। अपने रास्ते पर बिखरे पत्थरों को तोड़ती, शोर मचाती हुई यह नदी बड़े जोर से समुद्र की ओर लपकती जाती थी। जिस जगह पर नदी और समुद्र का मिलाप होता था, वहाँ लहरें दूध के झाग जैसी सफेद दिखाई देती थी। अपनी गुफा में बैठा हुआ सांप सब कुछ देखा करता, लहरों का गर्जन, आकाश में झिपटी हुई पहाड़ियां, टेढ़ी मेढ़ी बलकाती हुई नदी के गुस्से से भरी आवाजें। वह मन ही मन खुश होता था कि इस गर्जन तर्जन के होते हुए भी वह सुखी और सुरक्षित है। कोई उसे दुख नहीं दे सकता। सबसे अलग, सबसे दूर वह अपने गुफा का स्वामी है। ना किसी से लेना, ना किसी से देना। दुनिया की भागदौड़, चीना झपटी से वह दूर है। सांप के लिए यही सबसे बड़ा सुख था। एक दिन एकाएक आकाश में उड़ता हुआ खून से लथपथ एक बाज सांप के उस गुफा में आ गिरा। उसकी छाती पर कितने ही जख्मों के निशान थे, पंख खून से सने थे और वह अधमरा सा जोर शोर से हाँफ रहा था। जमीन पर गिरते ही उसने एक दर्द भरी चीख मारी और पंखों को फड़फड़ाता हुआ धरती पर लटने लगा। डर से सांप अपने कोने में सिकुड़ गया, किंतु दूसरे ही क्षण उसने भाप लिया कि बाज जीवन की अंतिम साँसें गिन रहा है और उससे डरना बेकार है। यह सोचकर उसकी हिम्मत बंधी और वह रेंगता हुआ उस घायल पक्षी के पास जा पहुँचा। उसकी तरफ कुछ देर तक देखता रहा, फिर मन ही मन खुश होता हुआ बोला,
क्यों भाई, इतनी जल्दी मरने की तैयारी कर ली?
बांझ ने एक लंबी आह भरी।
हाँ, ऐसा ही दिखता है कि आखिरी घड़ी आ पहुँची है, लेकिन मुझे कोई शिकायत नहीं है। मेरी जिंदगी भी खूब रही भाई, जी भरकर उसे भोगा है। जब तक शरीर में ताकत रही, कोई सुख ऐसा नहीं बचा जिसे ना भोगा हो। दूर दूर तक उड़ानें भरी है। आकाश की असीम ऊंचाइयों को अपने पंखों से नाप आया हूँ। तुम्हारा बड़ा दुर्भाग्य है कि तुम जिंदगी भर आकाश में उड़ने का आनंद कभी नहीं उठा पाओगे।
सांप बोला,
आकाश आकाश को लेकर क्या मैं चाटूँगा? आकाश में आखिर रखा क्या है? क्या मैं तुम्हारे आकाश में रेंग सकता हूँ? ना भाई, तुम्हारा आकाश तुम्हें ही मुबारक। मेरे लिए यह गुफा भली। इतनी आरामदेह और सुरक्षित जगह और कहाँ होगी?
सांप मन ही मन बाज की मूर्खता पर हंस रहा था। वह सोचने लगा कि आखिर उड़ने और रेंगने के बीच कौन सा भारी अंतर है। अंत में तो सबके भाग्य में मरना ही लिखा है। शरीर मिट्टी का है, मिट्टी में ही मिल जाएगा। अचानक बाज ने अपना झुका हुआ सर ऊपर उठाया और उसकी दृष्टि सांप की गुफा के चारों ओर घूमने लगी। चट्टानों में पड़ी दरारों से पानी गुफा में टपक रहा था। सीलन और अंधेरे में डूबी गुफा में एक भयानक दुर्गंध फैली हुई थी, मानो कोई चीज वर्षों से पड़ी पड़ी सड़ गई हो। बाज के मुंह से एक बड़ी जोर की करुण चीख फूट पड़ी।
आह, काश मैं सिर्फ एक बार आकाश में उड़ पाता।
बाज की ऐसी करुण चीख सुनकर सांप कुछ सिटपिटा सा गया। एक क्षण के लिए उसके मन में उस आकाश के प्रति इच्छा पैदा हो गई, जिसकी वियोग में बाज इतना व्याकुल होकर चटपटा रहा था। उसने बाज से कहा,
यदि तुम्हें स्वतंत्रता इतनी प्यारी है तो इस चट्टान के किनारे से ऊपर क्यों नहीं उड़ जाने की कोशिश करते? हो सकता है कि तुम्हारे पैरों में अभी इतनी ताकत बाकी हो कि तुम आकाश में उड़ सको। कोशिश करने में क्या हर्ज है?
बाज में एक नई आशा जग उठी। वह दूने उत्साह से अपने घायल शरीर को घसीटता हुआ चट्टान के किनारे तक खींच लाया। खुले आकाश को देखकर उसकी आंखें चमक उठी। उसने एक गहरी लंबी सांस ली और अपने पंख फैलाकर हवा में कूद पड़ा। किंतु उसके टूटे पंखों में इतनी शक्ति नहीं थी कि उसके शरीर का बोझ संभाल सके। पत्थर सा उसका शरीर लुढ़कता हुआ नदी में जा गिरा। एक लहर ने उठकर उसके पंखों पर जमे खून को धो दिया, उसके थके मांदे शरीर को सफेद फेन से ढक दिया, फिर अपने गोद में समेटकर उसे अपने साथ सागर की ओर ले चली। लहरें चट्टानों पर सिर धुनने लगी, मानो बाज की मृत्यु पर आंसू बहा रही हो। धीरे धीरे समुद्र के असीम विस्तार में बाज आंखों से ओझल हो गया। चट्टान की खोखल में बैठा हुआ सांप बड़ी देर तक बाज की मृत्यु और आकाश के लिए उसके प्रेम के विषय में सोचता रहा।
आकाश की असीम शून्यता में क्या ऐसा आकर्षण छिपा है जिसके लिए बाज ने अपने प्राण गंवा दिए? वह खुद तो मर गया, लेकिन मेरे दिल का चैन अपने साथ ले गया। ना जाने आकाश में क्या खजाना रखा है। एक बार तो मैं भी वहाँ जाकर उसके रहस्य का पता लगाऊँगा, चाहे कुछ देर के लिए ही हो। कम से कम उस आकाश का स्वाद तो चख लूँगा।
यह कहकर सांप ने अपने शरीर को सिकोड़ा और आगे रेंग कर अपने को आकाश की शून्यता में छोड़ दिया। धूप में क्षण भर के लिए सांप का शरीर बिजली की लकीर सा चमक गया। किंतु जिसने जीवन भर रेंगना सीखा था, वह भला क्या उड़ पाता। नीचे छोटी छोटी चट्टानों पर धप से साफ जा गिरा। ईश्वर की कृपा से बेचारा बच गया, नहीं तो मरने में क्या कसर बाकी रही थी। सांप हंसते हुए कहने लगा,
सो उड़ने का यही आनंद है। बर पाया मैं तो। पक्षी भी कितने मूर्ख हैं। धरती के सुख से अनजान रहकर आकाश की ऊंचाइयों को नापना चाहते थे। किंतु अब मैंने जान लिया कि आकाश में कुछ नहीं रखा, केवल ढेर सी रोशनी के सिवा वह कुछ भी नहीं। शरीर को संभालने के लिए कोई स्थान नहीं, कोई सहारा नहीं। फिर वे पक्षी किस बूते पर इतने डींगे हाँकते हैं? किस लिए धरती के प्राणियों को इतना छोटा समझते हैं? अब मैं कभी धोखा नहीं खाऊँगा। मैंने आकाश देख लिया और खूब देख लिया। बाज तो बड़ी बड़ी बातें बनाता था, आकाश के गुण गाते थकता नहीं था। उसी की बातों में आकर मैं आकाश में कूदा था। ईश्वर भला करे, मरते मरते बच गया। अब तो मेरी यह बात और भी पक्की हो गई है कि अपने कोकल से बड़ा सुख और कहीं नहीं है। धरती पर रेंग लेता हूँ, मेरे लिए यह बहुत कुछ है। मुझे आकाश की स्वच्छंदता से क्या लेना देना? ना वह छत है, ना दीवारें हैं, ना रेंगने के लिए ज़मीन है। मेरा तो सिर चकराने लगता है, दिल कांप कांप जाता है। अपने प्राणों को खतरे में डालना कहाँ की चतुराई है।
सांप सोचने लगा कि बाज अबाधा था जिसने आकाश की आज़ादी को प्राप्त करने में अपने प्राणों की बाजी लगा दी। किंतु कुछ देर बाद सांप के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। उसने सुना चट्टानों के नीचे से एक मधुर रहस्यमय गीत की आवाज उठ रही है। पहले उसे अपने कानों पर विश्वास नहीं हुआ, किंतु कुछ देर बाद गीत के स्वर अधिक साफ सुनाई देने लगे। वह अपने गुफा से बाहर आया और चट्टान से नीचे झांकने लगा। सूरज की सुनहरी किरणों में समुद्र का नीला जल झिलमिला रहा था। चट्टानों को भिगोती हुई समुद्र की लहरों में गीत के स्वर फूट रहे थे।
लहरों का यह गीत दूर दूर तक गूंज रहा था। सांप ने सुना, लहरें मधुर स्वर में गा रही है। हमारा यह गीत उन साहसी लोगों के लिए है जो अपने प्राणों को हथेली पर रखे हुए घूमते हैं। चतुर वही है जो प्राणों की बाजी लगाकर जिंदगी के हर खतरे का बहादुरी से सामना करे। ओ निडर बाज, शत्रुओं से लड़ते हुए तुमने अपना कीमती रक्त बहाया है, पर वह समय दूर नहीं है जब तुम्हारे खून की एक एक बूंद जिंदगी के अंधेरे में प्रकाश फैलाएगी और साहसी बहादुर दिलों में स्वतंत्रता और प्रकाश के लिए प्रेम पैदा करेगी। तुमने अपना जीवन बलिदान कर दिया, किंतु फिर भी तुम अमर हो। जब कभी साहस और वीरता के गीत गाए जाएंगे, तुम्हारा नाम बड़े गर्व और श्रद्धा से लिया जाएगा। हमारा गीत जिंदगी के उन दीवानों के लिए है जो मरकर भी मृत्यु से नहीं डरते।
तो इस कहानी को देखने पर पता चला कि यह कहानी दो मुद्दों की ओर इशारा करती है। पहला, स्वतंत्रता के महत्व को स्थापित करना और दूसरा, जीवन संघर्ष और जिजीविषा को रेखांकित करना। तो पहला है स्वतंत्रता के महत्व को स्थापित करना। तो इच्छानुसार जीवन जीने की आज़ादी स्वतंत्रता कहलाती है। बाज इसे स्वतंत्रता का प्रतीक है। उसने आकाश के असीम ऊंचाइयों को छुआ है। अब यह घायल है, इसके बावजूद आकाश में उड़ने की उमंग है। उसका दर्द उसके साहस और उमंग को नहीं तोड़ पाता। दरअसल यह उन सभी के लिए आदर्श है जो अपनी स्वतंत्रता को खोकर जीवन जीते हैं। छोटे से स्वार्थ के लिए अपने जीवन लक्ष्य को भूल जाते हैं। कहानीकार ने इसी सच्चाई को बयान करते हुए स्वतंत्रता के महत्व को रेखांकित किया है। इस कहानी में जीवन संघर्ष का चित्रण हुआ है। कहानी में बाज संघर्ष का प्रतीक है। आजीवन वह संघर्ष करता है और अपने जीवन को सार्थक बनाता है। संघर्ष जीवन की नियति है। सांप का संपूर्ण जीवन इसी नियति के विरोध में है। वह अपनी दुनिया में सुखी है, किंतु उसका जीवन अर्थपूर्ण नहीं है। बाज घायल होने पर भी अपनी जिजीविषा को नहीं खोता। तभी तो उसके बलिदान पर समुद्र की लहरें गीत गाती हैं। दुनिया में उसे ही याद किया जाता है जो स्वतंत्रता की खोज में बलिदान करता है। इस दृष्टि से सांप का जीवन तो निरर्थक ही है। दरअसल कहानीकार ने जीवन में संघर्ष की अनिवार्यता को महत्वपूर्ण माना है।
बाज और साँप कहानी सहज, सरल भाषा में लिखी गई है। रोचकता एवं पठनीयता कहानी की मूल विशेषता है। यह कहानी बाज की वीरता और स्वतंत्रता पर प्रकाश डालती है। बाज अपना बलिदान देकर यह संदेश देता है कि मनुष्य को साहसी और बहादुर बनना चाहिए। जीवन में स्वतंत्रता और आज़ादी के लिए आजीवन संघर्ष करना चाहिए। हम उम्मीद करते हैं कि आप इस कहानी को अच्छी तरह समझ गए होंगे। धन्यवाद।